अब सवाल उठता है, Narendra Modi जी ने पिछले 10 साल 22 लोगों को फायदा पहुंचाया है। जो भी था, जो भी देना था, 22 लोगों को उन्होंने दिया। अभी मैं एयरपोर्ट पे ये लखनऊ से आया, लखनऊ एयरपोर्ट, उधर अदानी जी का बड़ा वहां पे साइन था, लखनऊ एयरपोर्ट पकड़ा दिया उनको, मुंबई एयरपोर्ट पकड़ा दिया, सारे के सारे एयरपोर्ट पकड़ा दिए। पहले पब्लिक सेक्टर में 90% को रास्ता मिलता था, आरक्षण था, पब्लिक सेक्टर को पूरे को पूरे प्राइवेटाइज कर दिया। रेलवे में आपको नौकरी मिलती थी, उसको प्राइवेटाइज करने में लगे हुए हैं। ये बुलेट ट्रेन का बहाना है इनका, प्राइवेटाइज करने का बहाना है ये। तो जहां भी आप देखो, जो आपके रास्ते थे वो सब बंद कर दिए। पहले आप सेना में जाते थे, पेंशन मिलती थी, अगर कुछ होता था शहीद का दर्जा मिलता था, कैंटीन मिलती थी, उसको भी खत्म कर दिया। Narendra Modi नई योजना लाए, अग्निवीर योजना, दो तरीके के शहीद बना दिए, एक नॉर्मल सोल्जर जिसको पेंशन मिलता है, दूसरा अग्निवीर। अगर वो शहीद होगा उसको ना शहीद का दर्जा मिलेगा, ना पेंशन मिलेगी, ना कॉम्पेंसेशन मिलने वाली। तो आपके सारे के सारे रास्ते इन्होंने बंद कर दिए। अब इंडिया की सरकार आएगी तो ये आपके जो रास्ते हैं ये फिर से खोलने पड़ेंगे, और हम इसको तेजी से बिना झिझक ये दरवाजे हम खोल देंगे, एक के बाद एक। पहली बात आपको बता रहा हूं, अग्निवीर स्कीम को हम खत्म करके उठा के बाहर फेंक देंगे। दूसरी बात, ये जो इन्होंने गलत GST बना रखी है, ये GST जो छोटे दुकानदारों को, स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री को खत्म करने वाली GST है, अदानी वाली GST है, इसको हम बदल देंगे। 5 अलग अलग टैक्स नहीं होंगे, एक टैक्स होगा, कम से कम टैक्स होगा। पहली बार हिंदुस्तान की हिस्ट्री में किसानों को टैक्स दे रखा है, किसानों से टैक्स लेते हैं। तो हमने डिसाइड किया है कि जितना इन्होंने पैसा ना ये 22 लोगों को दिया है, उतना पैसा हम हिंदुस्तान के किसानों को, गरीबों को देने जा रहे हैं। और मैनिफेस्टो में हमने, मैंने, मैंने बोला है, 3-4 हमने क्रांतिकारी काम, मतलब देश को हिलाने वाले, महाराष्ट्र को हिलाने वाले काम करे हैं। सबसे बड़ा काम दुनिया में किसी सरकार ने ऐसा सोचा ही भी नहीं, करना छोड़ो, सोचा ही नहीं है। हिंदुस्तान के हर गरीब परिवार की हम लिस्ट बना रहे हैं।
मोदी ने करोड़ों लोगों को गरीब बनाया ना, उन सारी की लिस्ट हम निकाल रहे हैं, सारे के सारे नाम। उन परिवारों में से हम एक महिला का नाम चुनेंगे, हर परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा और उस महिला के बैंक अकाउंट में दस हजार नहीं, बीस, पच्चीस, तीस हजार नहीं, पचास हजार नहीं, नब्बे हजार नहीं, एक लाख रुपया साल का हम डाल देंगे। और ये मीडिया वाला जो भी बोलना चाहे बोलो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। चिल्लाओ, चिल्लाओ जितना चिल्लाना है तुम्हें, नाच गाना करो, डांस करो, चिल्लाओ, गाली दो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। ये कहते हैं हमने मनरेगा योजना दी, कहते हैं गरीबों को, गरीबों को, अ, ये बिगाड़ रहे हैं, आलसी बना रहे हैं। अदानी को लाखों करोड़ रुपए दिया जाता है, वो नहीं बिगड़ता, मगर मजदूरी करने वाले, म-, मजदूरी करने वाले गरीब लोग बिगड़ते हैं। किसान का कर्जा माफ होता है, कहते हैं देखो बिगाड़ दिया किसानों को, सोलह लाख करोड़ रुपए कर्जा माफ होता है, कहते हैं देखो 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 विकास हो रहा है। अब हम समझाएंगे तुम लोगों को विकास क्या होता है। करोड़ों महिलाओं के बैंक अकाउंट में एक लाख रुपया साल का, आठ हजार पांच सौ रुपए महीने का, टकाटक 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 टकाटक, और वो कंप्यूटर से होगा, ऑटोमेटिक, और उस दिन तक होगा जब तक ये परिवार गरीबी रेखा के ऊपर नहीं होंगे। उससे पहले ब्रेक नहीं लगने वाली, एक्सेलरेटर ही दबेगा। एक लाख रुपए बैंक अकाउंट में। अब यहां पे बहुत सारे पुरुष कहेंगे देखो भैया आप महिलाओं को क्यों दे रहे हो, हमें चाहिए। आप कहोगे, मैं जानता हूं। मैं आपको बताता हूं, इक्कीसवीं सदी में आप दोनों काम करते हो, स्त्री और पुरुष दोनों काम करते हैं, बाहर जाते हैं, आठ दस घंटा बाहर घर में काम, बाहर काम करते हो, और फिर आप दोनों घर आते हो, आप रेस्ट करते हो, और आपकी जो बीबी है, माता है, वो आठ घंटे एक्स्ट्रा काम करती है। उसके लिए किसी भी सरकार ने, उस काम के लिए किसी भी सरकार ने, दुनिया की किसी भी सरकार ने महिलाओं को कॉम्पनसेशन पैसा नहीं दिया है।
अब ये पहली सरकार होगी जो इस बात को एक्सेप्ट करेगी कि हमारी महिलाएं देश के भविष्य की रक्षा करती हैं, पुरुषों से ज्यादा काम करती हैं और उनके बैंक अकाउंट में एक लाख रुपया डालने जा रही है। और मैं जानता हूं, मैं जानता हूं ये आप अभी ताली बजा रहे हैं, अंत में ये पैसा आप लोग ले जाओगे, दबाव डाल के किसी ना किसी तरह आप लोग को भी इससे फायदा होगा, मगर बैंक अकाउंट महिलाओं के नाम में होगा। दूसरी बात, आशा आंगनवाड़ी में जो महिलाएं काम करती हैं उनकी आंग-, उनकी आमदनी हम दुगनी करने जा रहे हैं। और मनरेगा में, मनरेगा में आज दो सौ पचास रुपए मिलते हैं, सरकार आने के एकदम बाद चार सौ रुपए आपको मिलेंगे। अब थोड़ी सी किसानों की बात करना चाहता हूं। Narendra Modi जी ने आपको जीएसटी, आप पर जीएसटी लगाई, जमीन अधिकरण बिल उन्होंने रद्द किया, आपके हक लिए, आपका कर्जा माफ नहीं किया और आपको सही दाम नहीं देते हैं। जब भी आपको अपना माल खरीदना होता है, धान, शुगर केन, सोया जो भी हो, जब भी आपको खरीदना होता है, Narendra Modi इंपोर्ट एक्सपोर्ट की पॉलिसी को घुमा देता है और आपको सही रेट नहीं मिलता। तो आपकी दो ही मांगे हैं, मैं जानता हूं, लाखों किसानों से मैंने बात की है, आपकी दो, दो मांगे हैं। पहला है कर्जा माफी और दूसरा है हमें सही दाम चाहिए। हमें फ्री में कुछ नहीं चाहिए, हमें कोई फ्री गिफ्ट नहीं चाहिए, हमें अपने काम के लिए, खून पसीने के लिए सही रेट चाहिए। ये दो काम हम आपके लिए करने जा रहे हैं। किसान का कर्जा माफ हम करेंगे।